हेलो फ्रेंट्स, वेलकम आपके अपने यूटूब चैनल में फ्रेंट्स जो आपने थमनेल में देखा तो फ्रेंट्स आज के हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि एक रेबिट कम से कम female rabbit कम से कम कितने बच्चे देती है और जदा से जदा कितने बच्चे दे सकती है तो friends एक तो मैं बताओंगा जो आपको मेरे साथ अपना खुद का experience पहले बता देता हूं आपको मैं friends मेरे पास कम से कम एक female rabbit एक बच्चा दी है, तो friends एक बच्चा देने का कारण भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि एक बच्चा ही क्यों दी है फ्रेंड्स वो कम से कम और मैक्सिमम मेरे पास में ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड मेरे पास में नो बच्चे दी है एक female जिसमें कहएगी female से बच्चों की care भी नहीं हो पाई थी पूरे बच्चों की अच्चे से और उसमें बच्चे कमजोर रह जाते हैं तो इतने ज़्यादा बच्चे देने का कारण और कम देने का कारण मैं बताता हूँ friends आपको friends अगर आपकी female एक या दो बच्चा दे रही है तो friends या तो वो healthy issue है कमजोर है या friends अगर उसकी age ज़्यादा हो गई है इसकी वज़े से friends बच्चे कम देने का कारण ये किये है या female rabbit केजी केज में बंद रहती है उसके कारण भी बच्चे कम होने के chances रहते है friends ज़्यादा बच्चे देने के chance ये है अगर female rabbit खुले में है मिट्टी में है सुरंग बना रखी है तो वहाँ क्या कि उसकी health भी अच्छी रहती है और उसकी exercise अच्छे से होती है तो friends कम से कम एक female rabbit एक बच्चा दे सकती है और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे दे सकती है लेकिन friends मेरे पास में ज़्यादा ज़्यादा नो बच्चे दे